और अब बात करते हैं टीकमगढ़ के खरगापुर की, जहां नगर में आजादी का अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में पूरे नगर में तिरंगा यात्रा निकाली गई। तिरंगा यात्रा बालक हायर सेकेंडरी स्कूल से शुरू हुई और पुनः बालक हायर सेकेंडरी स्कूल में समापन किया गया। रैली में सभी छात्र छात्राएं उपस्थित हुए। सीएमओ महादेव अवस्थी एवं तहसीलदार डॉक्टर अनिल गुप्ता के नेतृत्व में तिरंगा यात्रा निकाली गई है। तिरंगा यात्रा में उत्साह व उमंग देखने को मिला। देशभक्ति के रंग में सभी रंगे नजर आए और प्रकृति से जुड़ाव का संदेश भी दिया गया। आजादी का अमृत महोत्सव यादगार बनाने के लिए हर किसी को आगे आना होगा। हर घर राष्ट्रध्वज फहराए जाने की अपील करते हुए लोगों से कहा कि 11 से 17 अगस्त तक कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। नगर परिषद सीएमओ महादेव अवस्थी ने अभियान के तहत सभी से एक एक वृक्ष लगाने के लिए अपील की है। तिरंगा यात्रा के दौरान प्राचार्य कमलेश तिवारी एवं समस्त स्टाफ के साथ नगर के लोग एवं सभी राजस्व विभाग के अधिकारी कर्मचारी सहित पुलिस प्रशासन भी शामिल हुए हैं। VIRAT 24 NEWS के लिए टीकमगढ़ से खूबचंद्र लोधी की रिपोर्ट।
सर, आज आपके माध्यम से आपके नेतृत्व में तिरंगा यात्रा निकाली गई, इसका मेन उद्देश्य क्या है?
भारत देश को आज़ाद हुए 75 वर्ष हो गए हैं और आज़ादी का अमृत महोत्सव देश मना रहा है। इसी तारतम्य में संपूर्ण भारत को एकता के सूत्र में पिरोने को लेकर के इस अभियान को, तिरंगा अभियान को संपूर्ण देश में चलाया जा रहा है और उसी तारतम्य में हमारी तहसील में भी ये कार्यक्रम आयोजित किया गया और जिसमें नगर के सभी वर्ग के लोगों ने भाग लिया, पत्रकारों द्वारा भाग लिया गया, समाज सेवी, विद्यार्थियों और प्रबुद्ध वर्ग द्वारा भाग लेकर के अपने देश की अनेकता में एकता, भारत की जो राष्ट्रीय विशेषता है उसी को मद्देनजर रखते हुए ये तिरंगा यात्रा निकाली गई, जिसमें हमारे अमर शहीदों के और विभिन्न प्रकार के लोगों के द्वारा जो जाने अनजाने में अनेक प्रकार से योगदान दिया गया, उस योगदान को चिन्हित करने के लिए और उस योगदान के परिप्रेक्ष्य में ये यात्रा निकाली गई।
सर, कहाँ से प्रारंभ हुई थी और कौन बच्चे भी थे?
ये यात्रा हायर सेकेंडरी स्कूल से प्रारंभ हुई थी और नगर के विभिन्न मार्गों से गुजरती हुई वापस हायर सेकेंडरी स्कूल में।
सर, आज़ादी का अमृत महोत्सव चलाया जा रहा है, इसके उपलक्ष्य में जगह जगह तिरंगा यात्रा निकाली जा रही है। आज नगर में कहां से कहां तक तिरंगा यात्रा निकाली गई?
शासन के आदेशानुसार 11 से 17 अगस्त तक हर घर तिरंगा अभियान मनाया जाना है, जिसके तहत 13 से 15 अगस्त तक सभी नागरिकों के अपने अपने घर में ध्वजारोहण करना है, ध्वज लगाना है। इसका मुख्य उद्देश्य है लोगों में राष्ट्र की भावना को जागृत करना। इसी के तारतम्य में आज प्रशासनिक और सभी समाज सेवियों, संगठनों, स्कूली छात्र छात्राओं के साथ नगर में बॉयज हायर सेकेंडरी विद्यालय से पूरे नगर में भव्य रैली निकाली गई और जिसमें नगर के लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अपील है कि अपने अपने घर पर ध्वज लगाएं और अंकुर अभियान के तहत सभी लोग एक एक पेड़ अवश्य लगवाएं, एक एक वृक्ष अपने अपने हाथ से जरूर लगाएं। धन्यवाद।